नमस्ते बच्चों इस फीडियो में हम उंगलियों से वस्तू के लंबाई नापने का सामानी तरीका सीखेंगे बच्चों मेरी सामने कुछ वस्तूएं रखी हैं क्या आप इन वस्तूओं के लंबाई नाप सकते हैं? मैडम हम इनको कैसे नाप सकते हैं क्योंकि ये तो हमारे हाथ से भी छोटी वस्तूओं हैं जब वस्तूओं हमारे हाथ के नाप से छोटी होती हैं तब हम उन्हें अपनी उंगलियों से नापते हैं जैसे इस चौक को नापने में हम अपनी उंग्लियों का इस्तमाल कर सकते हैं एक, दो, तीन, चार चौक की लंबाई चार उंग्लिया है बच्चों, क्या आप इस पेंसिल की लंबाई नाप सकते हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच पेंसिल की लंबाई पांच उंग्लियों के बराबर है जोई, क्या तुम इस डस्टर को अपनी उंग्लियों से नाप सकती हो? हाँ टीचर, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, ये साथ उंग्लियों के बराबर है बिल्कुल सही, बच्चों अब आपकी बारी है बच्चों इस वीडियों में हमने उंग्लियों से वस्तु को नापने का सामानी तरीका सीखा